प्रेंट्स हैपी फ्राइडे और मैं अभी आ गही हूं एक्सराइज करके छट से जीम से नहीं जाना एलाओ बिल्कुल भी नहीं अभी लॉक्डाउन चल रहा है और बैंगलोर में यहां पे साथ जुन तक लॉक्डाउन है तो जली मैं नाश्ता निकाल रही हूं फिर से मैंने यह वन विक हुआ मैंने जीम सौरी एक्सराइज करना स्टार्ट किया है तो पहले मैं जीम जा रही थी बट लॉक्डाउन के बाद साइज अलका फुलका तो रही पहले नाश्ता कर लेती यूश कनो मैं करने के बाद नाश्ता है मैं पहुत जोरो कि भूग लग जाथा इसलिए पहले नाश्ता कर लो तो यहां पर आर Quinn करेंगे ऐसे स्पेशल कॉन rest तो यहां आ डूवा फcji कव्या निकाला हो है् अब्रकाई शुका 25 इल दिमें बॉ तो मैंने निकाला और जस्ट को काट रही हूं और उसके बाद फिर मैं दूद निकालूँगी तो पैकट वाला अभी निकाला नहीं है और हां विप्त ने घ्रलम काई बचा अब ड़ना मैं दूसरा नया पैकेट भी काड़ लिया अब मैं उसको सस्पेन में डालूंगे और हल्का सा गरम करती हूं ज्यादा गरम नहीं करती हूं नहीं तो कॉन्फ्लेक्स भींके दूद में भींके फुल जाता है तो मुझे यह मेरे हजबन को नहीं पसंद है तो इसलिए हल्का स्टील वाला सस्पेन में ज्यादा टाइम नहीं लगता है तो इसलिए मैं डायरेक्ट माज के ही रखते हूं और यह गूड है जो हम लोग यूज करते हैं दूद में हलका सा गूड्रा लोंगे क्योंकि चाऊकोज वेकरा अगर खाते हैं तो उसमें मीठा और ड़री लगता ही है लेकिन कॉनफ्लेक्स में कुछ मीठा ऐसा नहीं लगता है और हलका मीठा पसंद है इसलिए गूर इस्तमाल करते हूं तो यह कॉनफ्लेक्स में निकाल रहे हूं काटोरी में डाल रहे हूं दोनों काटोरी में डालूंगी उसके बाद फिर मैं ले जाओंगे नास्ता तो ह अब ही यही लाइट लाइट नास्ता ही चल रहा है तो यह देखिए मैं हस्बिन को दे रही हूं और वो काम में इतने बीजी रहते हैं कि अब तो मतलब मेरी सौदन बन गई है यह लैपटाउप और उनका आफिस और यह देखिए मैं भी नास्ता लेकर आ गई हूं तो मैं भी यहां पर कर लोंगी जल्दी से नास्ता क्योंकि बहुत जोरो की भूग लगी थी और साथ में ड्राइफ रूट भी थोड़े से लाई हूं वो भींगा वता रात कोई हम लोग भींगा के रख देते हैं उसको मैं यहां पर पांच-पांच मैंने पहले बताया था पांच-पांच आमें रहता है और दो अक्रोट वालनेट रहता है दो तो यह हम लोग खाते हैं डेली बेसिस पर तो यह मैं खा रही हूं और जल्दी से नास्ता करने के बाद फिर काम भी स्टार्ट करना है यह मतलब जो भी है काम घर में और बहुत सारा काम भी मुझे जल्दी से सटार्ट करना है थोड़ा बहुत हम लोग का बात भी हो रहा था यह देखिएज रहें तो यही जो नास्ता का टाइम रहता है या खानी का जो भी टाइम रहता है उसंहां थो भी बात हो जाता है नहीं तो मेरा हuitenे का आफिस का बहुत ज़ादा काम रहता है तो वह बीजी ही रहता है और मैं भी उनको ज्यादा डिस्टब नहीं करती हूं चाय पीने के टाइम में हम लोगा रहा हमसे बात करते हैं यह बॉर्णिंग में जब दूद यह चाय कुछ भी पीते हैं तो तब हम लोग बात करते हैं ऐस बात करते हैं झाय कुछ गारे बात करते हैं लोगा रहा है और में तो तो भीते हैं जब दूद झाय पीते हैं जब शदद भीता रह incarnate झाल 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 तो अभी मैं बना रही हूँ तो झाल झाल तो झाल तो आपके साथ मैं फिर शेयर करती हूँ यहां मैं मैं मसाला पीस रही हूँ हूँ जिस्टे कि वो पालक पनीर और चिकन दोनों यह मैं बनाऊंगी सेम मसाला होगा तो वही मैं पहले ग्राइंड कर लूँ उसके बाद फिर पालक को पीस लूँगी पालक मेरा बॉयल कि यह वो एस का पत्ता हलका सा अधो बस पीशना बनाओंगे जब भी मिकसी से पीस्ती यो यह जो भी अबिक रखती और चुरुब जो करना आया है विर उसे तुर मैं किस्ली चुह मेंचिट लेती हूं इसके हैं मैं यहीं साफ घुट warmer आफं 있지 канале और उपर उसको रखती हूं हमेशा यह देखिया आपको दिखाती हूं देखिये मेरा मसाला फ्राइ हो चुका है और यहां पे चिकन का मसाला अभी मैंने फ्राइ होने के लिए चड़ाया है चिकन देली मुझे बनारए सिम्स करी मादेख के शो काटALK नाती हूँ झोह करा साम falak, ना language करने, इसी से चाहिए चिकन बनाुगी Certision चिकन डेली और ना क lleg Roakan Life, भाजका अनक्तिम है अचाहिए नियूकोत nou आचक जो हो कि न मैं तो जाती ना हुत네 यह देखें, बहुत अच्छे से फ्राई हो रहा है और इसका जो ऑईल है यह बाहर निकल के आ रहा है, मतलब यह फ्राई हो रहा है और भी थोड़ा सा होना है हम मैं इसका अंच थोड़ा बढ़ाऊंगे और इसको फ्राई करेंगे फिर यह जो खुंती है यह मैने लिया है, और हिंदी में मुझे ने पता क्या बोलते हैं, हम तो खुंती है कला मैं जोड़ा हूं बोलते हैं, और छुंती में आ और यह बांते हैं, उक्ति कही प्राई खुंती चिकन पानी नहीं के अब भी पाणी डाल कि इसको अब धक धींदा निकले गार झो पानी डाल के उसको बॉल करई यो को ली आप दिया है धोग्या वड़ा दिया है तो यह सुट और यदि भेँ टाल के हम जोपीक्ट भ्यामना सब्सक्राइब कर गोड़ा है यह इंट दो कुछ बनाने में उतना टाइम नहीं लगता है मतलब महनव थोड़ा कम लगती है बढ़ा टेस्टी बहुत ज्यादा होती है जोले फ़री और जादा से पानी से कम भूआ छिए पानी नाट संवे कराएं मुझा बाटयू हुआ तो क्लीज़ पानी कम हो जाएं पानी करें सन्हीं होगा ने जादा अच्छा नातीज़ तीज़ पस्क्राइब जब चावल को बना चावल को बनाएं और यह चावल को बनाते हूं इसलिए अरवा चावल है जो हम लोग यह घाते हैं पर हां भर में यह जो होता है आज मुगे मन किया तो इसलिए मैंने आज मसाला पीस के चिकन को बनाया है बस अब पानी डाल दिए इसमें तो मैंने पानी डाल डिया है यह पकेगा बॉल होगा पानी में अच्छे से चिकन रेडी हो जाएगा और कस्मीरी मिर्चार्ज मैंने थोड़ा कम डाला है इसलिए आप कलर देख सकता है थोड़ा फीका है लेकिन मैंने हरी मेर्ची जादा मैंने पीस्ते टाइम ही डाल दिया था इसलिए कश्मीरी मेर्ची में थोड़ा कम डाला है तो यह हो गया यह बॉल होते रहेगा अभी मैं याज को जो फुल फ्लेम में रख रही हूं क्यूंकि यह जब बॉलिंग आता है तो एक साउंड आता है वह जब आयागा पता चल जाएगा मुझे की यह बॉल हो रहा है तब मैं फ्लेम को थोड़ा कम कर दोंगी यह देखिए अभी फुल फ्लेम में है यह उबर रहा है चिकन तो यह देखिए बॉल जो हो रहा है इसका आवाज भी आपको सुनाई दे रह ही है यहां पे मैं ढाले हो रिफाइन की तो यह पे अमें ढाड़ गडाय कर फेर दे अब उत्लोंगी चार्लाइं में दहाई ब्लेशक, अब सैजसे नाहिए सब्सक्राइब ऑफने को थोड़ा सा थोड़ा सा थिया है और यह अधिके यह खड़े मसाले गरम मसाले यह याशाही गरम अधिक फया थाए जो भोग जब बीटीद, यह थोड़ा सा भूणे फ्राइब तब हम लुग उसमें डालेंगी अधिक जादे कुछ नहीं डाला है ज कश्मीरी मिर्च यह सब नहीं देते नहीं तो कलर उसका ग्रीन नहीं होके लाला टाइप का आ जाएगा तो वह बहुत अजीब लगता है कलर इसलिए मैं उसमें ग्रीन चिली ही पीछ के डालती हूं तो यह दिख्राई हो चुका है गरम मसाला अब मैं डाल रही हूँ तो भी मम्रेट के डाल पूरा मिर्ची तक बालती है अर नहीं हो रहा है तक घमी आंच में इसको तरह से प्राई करना इस मसाला को कुछ में नहीं रहना चाहें है महिन में थोड़ा सा दे रही होग नम्म का अधी अथ्ल दिया किर्वाइः ऑर इसको मैं अठ्छे से प्राई करूंगी पहले है गर्म मसाला दूंगे लेकिन कुछ देर में दूंगे अभी नहीं अभी अच्छे से फ्राई हो जाए और मैं इसको अब डग दूंगे ये बेखिए डग दिया है मैंने अब ये फ्राई होगा दीरी दीमी आँच पे तो ये देखिए मेरा पालक का पालक का पेस्ट वो पूरी अच्छी तरह से बन चुका है इसमें मैं यह डालूंगी पनीद और पनीद एतना ही है चार-चार आठ पीस है को मैंने गरम पानी से पहले ही भिंगा कर रख दिया था तो यह पनीद में डाल दोंगी जितना भी है और बात में जब पनीद लेके अब मैं इसमें पनीद को पालक ही है पनीर नाम के बराबर है जब लाएंगे जब इसमें डालूंगी तो वह हो जागा है एक्चुल में पालक पनीर तो यह हो गया मेरे रेसिपी आपको अच्छी लगी हो तो एक लाइक कीजिएगा ओके तो यह देखिए गाइस यह हम लोग का आज का लंच फ्राइड किया लंचOSांप 1.5-100명 के बाद आज है मैं आपको दिखाती हुँ यह राइस यह ने करें को बड़ाइं नमक तेल तेल साना हुआ है नमक और तेल के साथ मिर्चा देखा रही तो यह है इतल भूंजिया कि और या है यह चिकन बहुत अच्छा बना है यह चैसे कि आप देख रहे हैं और यह देखिए, यह है मेरे अजबन की ठाली और यह है मेरी हम लोग हमेशा नीचे ही बैट के खाते हैं, डाइनिंग टेविल अभी हम लोग के पास नहीं है छोटा सा घर है, रखने की जगा नहीं है और इतना पैसा भी फसाने की इच्छा भी नहीं है तो यह है हम लोग का फ्राइडे स्पेशल लांच यह देखिए गार शाम हो चुकी है और यहां पर चाय है अब बिस्किट है यहां पर क्रीम बिस्किट एक है और दो नमकीन बिस्किट है और यह है वैसे यह खाना उतना अच्छी बात नहीं है बट आधा लाए गया था तो बस खा के खतम किया जा रहा है फिर नहीं खाया जाएगा क्योंकि एक्सेसाइज के साथ साथ ये खाना ये कोई अच्छा काम नहीं है क्या कहना है आपका? पिल्कुल क्या? आपसे मैंने लाओंगा चिप्स ओके क्या आपकाराण आपकाराण था लाओंगा? क्या आपकाराण उाया लाओंगा गज़ ये लाओंगा? तो यह वीडियो आपको किसी भी रीजन से अगर अच्छी लगी हो तो लाइक कीजिएगा मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और बेल नोटिफिकेशन को प्रेस करना बिलकुल मत भूलेगा मिलते हैं कल अके लिए बाबाई गुड नाइट टेक केर